Hello student, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जारू हूँ, 15th मार्स से हम अमारे Neat Physics Quota के YouTube चैनल पर 30 days का crash course start करने जा रहे हैं, जो की बिलकुल free of cost है अगर आप Neat 2020 के लिए serious है और आप इसी साल Neat में अपना सपना पूरा करना चाहते हैं, then this crash course is for you those students who are willing to give their 200% in these last two months, then this crash course is for you अगर आप पूरी life ये regret नहीं लाना चाहते हैं, कि यार आखरी मोमेंट पे मैंने थोड़ी अच्छी त्यारी कर ली होती ये regret नहीं लाना चाहते हैं, कि यार थोड़ा सा और effort लगा दिया होता, तो मेरे इतनी अच्छे नमबर आ जाते इस regret से अगर आप बचना चाहते हैं, then this crash course is for you एक बात बड़ी important है, वो ये कि इन last के two months के उपर मैं इतना importance क्यूं दे रहा हूँ इतने सालों में पढ़ाने के दौरान, मैंने closely observe किया है, कि जो students इन last के two months के दौरान, अच्छे तरीके से preparation कर लेते हैं, give up नहीं करते, success होनी को मिलती है तो बटा, last के in two months में बड़े समाल करके हमें चलना है, अच्छे से revise करना है जो बच्चे top कर रहे हैं, उनको over confident नहीं होना और जिन बच्चों के 50, 60, 70 या 80 नमबर आ रहे हैं, उनको डरने की जरूवत नहीं है life सबको एक second chance जरूर देती है, ये आपके लिए एक second chance है अब आप इसका फाइदा उठाना चाते हो, या regret पालना चाते हो कियार मैं तैयारी कर लेता, तो शायद मैं select हो जाता या मैं थोड़ी और अच्छी तैयारी कर लेता, तो मेरे को मेरा dream college मिल जाता क्योंकि dream college नहीं मिलाना, तो भी तैयारी बेकार है फिर selection लेकर के भी कुछ फाइदा हमारे पास नहीं होने जा रहा तो ये ध्यान अकना in last के टूमत में हमें बहुत अच्छी तरीके से चीजों को revise करना है, अब इस crash course की क्या details रहेंगी क्या इस crash course में रहने वाला है, अब हम उस पे आते हैं तो crash course के अंदर हम लोग, अब पहले ये बता दूँ क्या cover नहीं करने वाले, हम इसमें कोई definition नहीं देखने वाले, इसमें हम कोई derivation नहीं देखने वाले, हम इसमें सिर्फ और सिरफ वही काम करेंगे जो need के लिए important है, हमारा सिर्फ और सिरफ main focus रहेगा concepts के उपर, expected questions के उपर, तो जिन बचों के concept ठीक नहीं है, वो अपने ठीक कर सकते हैं, इसके अंदर expected questions में आपको सारी के सारी कराऊंगा, जितने भी इस साल need के लिए important questions हैं, और एक बड़ी important बाद, not to be missed topics, अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब आप बच्चे लोग कई सारे topic अपनी तरफ से छोड़ के चले जाते हो, उस topic से जब वहाँ question आ जाता है, फिर आप यारे यह कहते हो, अरे यारे यह मैंने पढ़ना छोड़ दिया, तो not to be missed topic हमें पता होते हैं, कौन से exam के अंदर आने वाले हैं, कौन से नहीं आने वाले, तो not to be missed topic आपके जरूर इसके अंदर मैं cover करूँगा, इससे फाइदा यह होगा, कि आप जो चीज वहाँ छोड़ के जा रहे थे, अब वो चीज छूटे की नहीं, वो चीज 100% आपकी complete हो जाएगी, अच्छा, दूसरी बात, जीरो से लेकर के advanced level, के सारे problems हम इसके अंदर cover करेंगे, अब जीरो किसको बोलते हैं, जीरो लेवल मेरे इसाब से मैं उनको बोलता हूँ, जो direct formula based problems होते हैं, या जिनके बारे में हमें fact based problem होते हैं, direct पता होता है, कि आर सुना और टिक मार और आगे बढ़ गए, तो ऐसे जैसे semiconductor की conductivity कितनी है, अब जिस बचे को बता है, टिक मार और आगे बढ़ गए, तो वो zero type के problem इसके अंदर, zero level type के problem इसके अंदर रहेंगे, उसके बाद logical thinking based problem आएंगे, इसमें हम speed बढ़ाने के लिए काम करेंगे, speed किसमें बढ़ाएंग कि आपके वो problem फटाफट फटाफट से complete होना शुरू हो जाएंगे, negative marking आपकी control कर दूँगा, तो इसके अंदर बहुत कुछ रहने वाला है, तो बच्चों अगर आप खुछ से भी तियारी करते हैं, चलो मालो कोई भी topic आपने पकड़ा, मालो current electricity ले लिया, नहीं नहीं करत 1, 2, 3 hours की class रहेगी, अब 1, 2, 3 hour क्यों बोल रहा हूं, उसका क्या कारण है, तो 1, 2, 3 hour बोलने के पीछे कारण यह है, अब जैसे कई topic छोटे छोटे होंगे, जैसे surface tension है, ठीके न, surface tension या viscosity बहुत छोटा topic है, तो उसमें 3 गंटे की class की हमें जरूँद नहीं है, एक गंटे की class में काम चल जाएगा, optics है, current electricity है, बड़ा unit है, तो 2 गंटे भी हो सकता है, 3 गंटे भी हो सकता है, तो इस तरीके से 1, 2, 3 hours की daily YouTube के उपर 15th March के बाद आपको class मिलेगी, अब इस class का overall अगर हम time count करें, तो 62, 80 प्लस hours का आपको एक structured revision plan मिलने जा रहा है, जिसमें 0 से लेकर के advanced level तक के सारे problem cover up हो जाएंगे, और आपको ये डरनी की जरुवत नहीं है, कि ये last moment पे revision में क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, वो सारा पहले सही plan करके आपको YouTube के उपर upload करके मिलेगा, तो बच्चो, crash course related जो भी planner और schedule है, वो मैं आपको one week पहले advance में update करके YouTube पर दे द तो बाते हैं बड़ी important point पर हमारे need physics quota के enrolled student चाहे वो video lecture वाले हैं, चाहे test series वाले बच्चे हैं, आपके लिए एक और special gift है, वो gift ये है, कि आपको इस crash course के video lecture की जो भी PDF files है, वो एक नया course create करके उसके अंदर मिलेगी, आप 15th मार्च से उस files को अपना revise करने के लिए use कर सकते ह और दूसरी बड़ी important बात, आपके test series के अंदर जो important questions है, जो last moment पे आपको revise करने हैं, वापिस से देख करके जाने हैं, जो need के अंदर 100% आने वाले हैं, वो मैं आपको YouTube पे daily बताते रहोंगा, जैसे जैसे हम लोग topic cover करते जाएंगे, हम लोग daily उसको देखते चलेंगे, आपको discount मिल जाएगा, इस वीडियो को जादा से जादा बच्चों शेयर करो, ताकि जादा से जादा बच्चों का बला हो सके, और वो भी NEET exam के अंदर अच्छा score कर सके, तो जिन बच्चों ने नीट ती दिक स्कोटा का YouTube चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है, वो जाकर करके subscribe कर और bell icon जरूर दबा दे ताकि crash course से related सारी information, updates आप तक पहुंसती रहे हैं, thank you so much, और तब तक खूब मैनत करो और अच्छे से पढ़ाई करो, अब हम लोग crash course के अंदर खूब जबर्दस effort लगाने वाले हैं, और 100% NEET के अंदर हम selection लेंगे